एक्जिट एक्जाम को लेकर PCI की तरब से नया नोटिफिकेशन आया है और आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है ये बात करते हैं इस वीडियो में ये बात कर रहे हैं आज की डेट एक्जिट एक्जाम डी फार्मसी जैसा की आप हाली में कुछ महिनों से सुनते आये हैं एक्जिट एक्जामिनिशन के लेकर और सबसे बड़ी कंफ्यूजन जो थी वो आज दूर कर दी है इस नया नोटिफिकेशन में सबसे पहले लेके चलूँगा आपको इस नया नोटिफिकेशन में फिर इसके बारे में डिसकस करेंगे जैसे कि आप स्किन पर देख पा रहे हैं यह PCI की ऑफिसल वेबसाइट है और मैंने आपको बताया था जब भी ऐसान कोई नोटिफिकेशन आए तो आप अपनी खुद की तरफ से भी आप उसको चेक कर सकते हैं आपको गूगल पर PCI लिखना है जैसे ही आप इसकी ऑफिसल वेबसाइट पर चले जाएगा पॉलिशी और सर्कूल पर क्लिक करिएगा तो पहला ही नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर नजर आ रहा है जिसमें की 18.08.2022 यानि की आज की डेट में एक नोटिफिकेशन आपको नजर आ रहा है जैसे ही आप इसको ओपन करिएगा तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अपको देखिए यहाँ पर जैसे ही आप इस नोटिफिकेशन को ओपन करिएगा तो देखिए 18.08.2022 का यह नोटिफिकेशन सर्कूलर है जिसमें की सबजेक्ट क्या लिखावा है देखिए Exit Examination for De-Pharmacy Courses Under Diploma in Pharmacy Exit Exam Regulation 2022 क्या लिखा हुआ इसमें देखिए Reference Circular Number मतलब पिछली जो Circular Number आयो है उसका Reference देख के लिखा हुआ है Sir and Madam with Reference to the Subjected Cited Abow यहां पे देखिए Meanwhile मैं आपको बता हुँ यही लिखा हुआ है कि 8-8-2022 को एक Meeting होती है May be held on November 2022 जी हां सबसे बड़ी अपडेट आ रही है सबसे बड़ी Breaking News यह है PCI ने अपनी Official Website पे Official Notification निकाल के बता दिया है यह एक्जाम जो है वो नवंबर में conduct हो सकता है exit exam नवंबर में conduct हो सकता है जो है वो निकल के आ रही है क्योंकि काफी सारे ऐसे student काफी सारे ऐसे लोग बोलते थे exit exam होने ही नहीं वाला है होगा ही नहीं उन सब को यहां पे जवाब मिल गया इस notification के थुरू कि यह exam जो है वो देना ही पड़ेगा मतलब की जैसा कि हम previously बात कर चुके है साल में दो बार यह examination होगा आप कितने भी attempt दे सकते हैं क्या-क्या इसका examination pattern रह सकता है इन सब के बारे में हम detail में discuss कर चुके हैं फिर भी आज साम को आपको एक detailed video मिलेगा जिसमें कि हम बात करेंगे exit exam है क्या कैसे हो सकता है क्या examination pattern होगा examination pattern हो सकता है कितनी बार दे सकते हैं सर पेपर का medium कैसा होगा पूरी detail में एक video आज साम को आएगा क्यूंकि आज इसनी बड़ी जो है update आई है इसके regarding तो काफी सारी confusion जो है वो student के दिमाग में होगी सारी confusion को दूर करेंगे आज साम को जो video आ रहा है जिसमें की detail notification आपको देखेगा exit examination के बारे क्यूंकि देखेए यह official website पे notification आया है तो इसको बिल्कुल ही सही मानेंगे हम आगे भी ऐसा हो चुका है कि काफी बात एक बार एक notification आया था fake notification जिसमें लिखा हो था जुलाई में exam हो जाएगा फिर दूसरा notification आया था जिसमें की लिखा हो था कि अगस्त में exam हो जाएगा तो यहाँ तक की एक बार तो PCI ने खुद ने clarification दिया था कि यह exam जो है यह जो fake notification चल रहा है ऐसा PCI की तरब से notification नहीं आया हुआ है बट आज की date यानि की 18.08.2022 को फाइनली एक notification आय ही जाता है जिसमें की clearly mention है कि आपका exit exam may be held on November 2022 ठीक है जी अब यहाँ पे एक और point सबसे important लिखा हुआ है देखिए the other detail like date of examination मतलब कि यह किस date को examination होगा पहला point दूसरा देखिए center of examination मतलब कहां आपका exam हो सकता है कौन exam करवाएगा और यहाँ पे देखिए exceptra मतलब कि center of कहां आएगा आपका examination होगा कहां पे date क्या होगी examination की will be announced due to course of time जैसे ही समय आएगा उसको भी allowance कर दिया जाएगा तो काफी confusion create होगी काफी सारे student को कि sir मेरा exit exam जो होगा या नहीं होगा इन सब के बारे में सामको आपको एक detail वीडियो मिलेगा जिसमें की बारी बारी में हम बात करेंगा examination को लेकर क्या क्या confusion है और इसके बारे में बात करेंगा detail एक पूरा summarize वीडियो मिलेगा आपको exit exam को लेकर क्यूंकि आप जानते हैं कि pharmacy में चलने वाला diploma in pharmacy में मेरे इसाब से यह सबसे बड़ा revolution हो सकता है इस exit exam को लेकर बहुत एक clear vision है PCI का क्यूंकि प्रिविएसली काफी सारे student का message रहता था कि sir ये exam होगा कब कब हो सकता है तो काफी सारे ऐसे prediction लगाए जाते थे कि अब होगा या फिर नहीं होगा इस साल होगा ही नहीं तो देखिए इसमें हमने भी पहले एक बार मैंने वीडियो बनाया ता जिसमें मैंने बताया लगबग लगबग दे ही दिया था कि आपका जो examination है वो most probably इस साल इसी साल के November या December में हो सकता है वैसा ही notification हमें देखने को मिल ही गया ठीक है तो जो भी student देखिए यहां पर exit exam को लेकर आपको अच्छे से preparation करनी है कैसा examination होगा इसके बारे में भी हम आने वाले time में detail वीडियो जो है आपको मिलते रहेंगे तो कि में जानने की कोशिस करेंगे कि क्या notification है क्या update है पूरी जानकारी मिलेगी आपको हमारे चैनल अमर सार अकेडमी अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले देखिए कल ही हमने बात की थी कल मैंने बताया था कि अगर जो student 2022 में admission देना चाहते हैं diploma in pharmacy में तो उनको किन-किन बातों का ध्यान रखना है पहला तो आपका syllabus change मिलेगा आपको examination pattern जो है वो भी change मिलेगा और सबसे बड़ा जो यहां पर update आ रहा है कि जो वो 2022 में admission लेंगे उनको तो exit exam देना ही है तो यह तीन बड़े changes जो है diploma in pharmacy में आने वाले हैं तो जो भी student इस साल से admission लेना चाहता है उनको तो दिमाग में रखना ही रखना है कि हमारा तो exam होगा ही होगा और देखिए यहां पर लिखा हुआ है और भी announce जब भी होगी notification डिटेल वीडियो आपको मिलेगी हमारे चैनल तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले कीप वाच प्लीज से तो